नमस्ते हिंदुस्तान, कैसे हैं आप लोग? बहुत वक्त के बाद आप लोगों से इस तरह बात करने का मौका मिला है, क्योंकि मैं वापस कुछ दिनों के लिए दिल्ली आई हूँ UP Election के बाद। लेकिन आते ही आज एक बहुत अच्छा खबर मैंने देखा जो मैं आप लोगों से साझा करूंगी। कल जैसे आपको पता था थर्टी फर्स्ट अगस्त था और फाइनली फाइनेंशियल ईयर 2021-22 का फर्स्ट क्वार्टर का जीडीपी का डेटा आ चुका है। और डेटा के आंकड़ों के हिसाब से जैसे हम सभी ने देखा, इस बार 20.1% की बढ़ोतरी हुई है, जो सही मायने में अगर आप देखेंगे तो भारत के इतिहास में अभी तक का सबसे बड़ा ग्रोथ माना जा सकता है। मतलब आपको ये अच्छे तरीके से पता है कि जीडीपी का रेशियो इकोनॉमी और ग्रोथ को दर्शाता है, बताता है। दोस्तों इतना ही नहीं, अगर आपको पता होगा कि भारत के फाइनेंशियल ईयर जो होती है वो अप्रैल से मार्च तक की काउंट होती है। तो इस बार फर्स्ट क्वार्टर का जो डेटा आया है जिसमें कि 3 महीने काउंट होते हैं, अप्रैल, मई और जून, जिसका डेटा हमारे पास आया है और उसके हिसाब से जीडीपी अभी तक जीडीपी का जो रेशियो है, जीडीपी का जो रेट आया है 20.1%, वो खुद में एक बहुत बड़ा ऐतिहासिक है। लेकिन वहीं पे मुझे खुशी भी हो रही है अपने भारत के इकोनॉमी की रिकवरी देखकर, हमारे भारत के इकोनॉमी की ग्रोथ देखकर कि इतना अच्छा हुआ है। वहीं पे मुझे बुरा भी लग रहा है। अब आप सोचोगे कहाँ पे एक तरफ हमारे देश सुधर रहा है, देश इकोनॉमी में रिकवरी हो रही है, तो आपको बुरा क्यों लग रहा है? अब मैं ये सोच रही हूँ, जैसे अभी मैं ग्राउंड रिपोर्टिंग कर रही थी ना यूपी चुनाव की, तो वहाँ पे सवाल उठते थे, क्योंकि वहां पे अभी तक आपने देखा लॉ एंड ऑर्डर को लेकर एक uttar pradesh में हमेशा एक डर और भय का माहौल होता था। इस बार एक सवाल आया कि लॉ एंड ऑर्डर का क्या हाल है भैया बताओ। तो वहां पे जो Akhilesh यादव जी के भी समर्थक थे, जो Akhilesh यादव के समर्थक हैं या मायावती के समर्थक हैं या चाहे वो कोई भी पार्टी का क्यों ना हो, हर ने इस बात का लोहा माना, हर ने इस बात को स्वीकारा कि हाँ लॉ और ऑर्डर में बहुत हद तक सुधार आया है। जब कहीं हम बात करते हैं uttar pradesh चुनाव में, जब बात उठेगी अयोध्या श्री राम मंदिर के निर्माण की भी उठती थी, तो इन सारी चीजों में जब विपक्ष को आज तक कुछ भी नहीं जब बचता है बोलने के लिए, तो बात होती थी जीडीपी की, बात होती थी कि भारत की जीडीपी देखो कहां से कहां जा रही है। लेकिन अब उनका क्या होगा जो जीडीपी का रोना रोते थे, उनके लिए तो एक बहुत बड़ा करारा तमाचा है। दोस्तों जैसे आप सभी को पता होगा, अगर मैं पिछले वर्ष की बात करूं जब कोविड का फर्स्ट वेव आया था, उस फर्स्ट वेव में जैसे आपको सभी को पता है कि जीडीपी का जो डेटा हमसे जो शेयर करता है, जो हमसे साझा करते हैं, ये एनएसओ के द्वारा होता है, जिसका कि मतलब है नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, जो हमसे हर वर्ष क्वार्टरली जीडीपी का डेटा शेयर करते हैं, हमसे साझा करते हैं। उनके अकॉर्डिंग जब पिछले वर्ष का, जब फाइनेंशियल ईयर का पूरे साल का जब डेटा आया था, तो उस वक्त और आज के टाइम में बहुत फर्क आया है, क्योंकि एक वैसा भी वक्त था जब हमारे भारत की जीडीपी माइनस ट्वेंटी फोर प्रतिशत नीचे आ गई थी।
क्योंकि उस वक्त अगर आपको याद होगा तो कोरोना काल था, फर्स्ट वेव आया था, संपूर्ण लॉकडाउन से हम गुजरे थे। संपूर्ण लॉकडाउन की वजह से भारत की इकोनॉमी पूरे तरीके से नीचे आ गई थी। वहीं पे जब सेकेंड वेव आया तो केंद्र सरकार ने राज्य सरकार को अपनी मनमानी के लिए छोड़ दिया कि आप अपने अपने हिसाब से, अपने अपने स्तर से अपने राज्य को चलाएं। जहां पे एक तरफ हमने बहुत जलजला देखा, हमने ये भी देखा कि कई लोगों की जान गई, लेकिन वहीं पे हमने ये भी देखा कि लॉकडाउन जैसा कोई बिल्कुल वैसा माहौल नहीं दिखा जो हमने फर्स्ट वेव में देखा था, जिसका वजह ये बना कि इकोनॉमी इस तरीके से जैसे पिछले बार के फर्स्ट वेव में गिरी थी वो सेकेंड वेव में नहीं हुई। लेकिन जहां पे ये बात भी होती है कि थर्ड वेव का भी आने का खतरा है, तो क्या हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्योंकि कोविड नहीं आती तो कई ऐसे इकोनॉमिस्ट हैं जिन्होंने ये अंदाज़ा लगाया था, उनके अंदाजे से ये बात हो रही थी कि इस बार का जो जीडीपी जहां 20% आया है ये बढ़कर 25 या 30% भी हो सकता है। और आरबीआई ने भी इस बार जो आरबीआई के हिसाब से अगर जो अजम्पशन की जा रही है वो पिछले बार जैसे माइनस सेवन पॉइंट थ्री प्रतिशत थी, तो इस साल का पूरे साल का ये अजम्पशन लगाया जा रहा है कि वो लगभग लगभग नाइन पॉइंट फाइव परसेंट आएगी, क्योंकि इसका सबसे बड़ा इफेक्ट आता है वैक्सीनेशन प्रोग्राम पे कि जिस तरीके से वैक्सीनेशन पूरे देश में लगभग लगभग 90 लाख से 1 करोड़ डेली लगाए जा रहे हैं, तो इसका इम्पैक्ट भी हमारे देश के इकोनॉमी पे पड़ेगी, क्योंकि अगर तीसरा वेव नहीं आया तो हमें लॉकडाउन जैसी चीज़ों से गुजरना नहीं पड़ेगा और इकोनॉमी पहले से सुधरेगी। तो क्या एक बार फिर से जो आज Twitter पे मॉर्निंग से ट्रेंड चल रहा है हैशटैग मोदी है तो मुमकिन है, लेकिन मैं यहाँ बात फिर से वही करूंगी कि जिन लोगों को कुछ भी नहीं मिलता है, जहां पे एक तरफ uttar pradesh सरकार yogi adityanath एक एक करके छोटी-छोटी कमियों को, खामियों को खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं, जो इतने सालों का कोढ़ है, जो इतने सालों का घाव है, उसे खत्म करने की कोशिश कर रहे हैं, वहीं पे विपक्षी उन्हें गलत साबित करने के लिए कुछ ना कुछ बहाने निकालते थे, जिसमें कि सबसे नंबर वन पे ये जीडीपी का रेशियो आता था। बात दूसरी, मैं एक और आपको खबर आपसे साझा करना चाहूंगी। uttar pradesh की सरकार yogi adityanath का एक बहुत बड़ा अनाउंसमेंट आया है, जिसके, जिसमें ये है कि जहां भी तीर्थ स्थल हैं uttar pradesh में, चाहे वो मथुरा हो, अयोध्या हो, इन सभी जगहों पे अब कोई भी नशा पदार्थ, जिस तरीके के मैं शराब जो बिकते हैं वो शराब और मांस नहीं बिका करेंगे। जैसे आपको सबको पता था कि पहले मंदिर के आसपास के 1 किलोमीटर के रेशियो में ये कानून था कि इस तरीके की चीज़ें नहीं बिकेंगी, लेकिन अब 1 किलोमीटर वाला जो कानून है उसे हटाकर ये ओवरऑल पूरे शहर में इस लॉ को लागू किया जाएगा।
पर्सनली मैं इसके लिए बहुत बड़ी प्रशंसक हूँ उनकी कि ये डिसीज़न लेना चाहिए और ऐसा स्टेप उठाना चाहिए। बाकी इन सब चीज़ों को लेकर आगे भी मैं आपके पास वीडियोस लेकर आऊँगी, आपसे बताऊँगी और पब्लिक ओपिनियन भी बहुत जल्दी मैं आपसे शेयर करूँगी। कुछ वक्त के लिए जैसे भी जो भी चीज़ें आती हैं मैं आपसे अपने अगले वीडियो में बताऊँगी। आपने अभी तक मेरे ग्राउंड रिपोर्टिंग की वीडियोस देखी, उसमें आपको मेरी रिपोर्टिंग कैसी लगी और आप uttar pradesh से किस शहर में जाकर चाहते हैं कि हम रिपोर्टिंग करें और क्या सवाल है आपके जो आप चाहते हैं कि मैं जाकर uttar pradesh के गांव-गांव में जाकर उनसे पूछूं, उनकी समस्या, उनका कोई आपका समस्या है, कोई भी आपके सवाल है, कृपया करके कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि मुझे और क्या सवाल पूछने चाहिए, किस तरीके की रिपोर्टिंग आप मुझसे चाहते हैं, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। जय हिंद, वंदे मातरम।